गर्मियों का सीजन दोस्तों आ चुका है। अगर आप भी मच्छरों से परेशान हैं और आपको चाहिए एक अच्छा Mosquito bat तो आपको हेल्प करेगा। आज के आपको दिखाएंगे हिट ब्रांड से आने वाला ये Mosquito bat कितना इफेक्टिव है, किस तरीके के इसमें आपको ऑप्शंस मिलते हैं, वो आपको आज वीडियो में सब कुछ बताएंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहें।
तो कुछ इस तरीके के बॉक्स में आता है हिट का Anti Mosquito racquet. बॉक्स की क्वालिटी भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी, जिस तरीके से इसको पैक किया गया और जिस तरीके से बॉक्स को बनाया गया बहुत अच्छा लगा। मोटी मोटी इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं बॉक्स के ऊपर। ऊपर की तरफ आप देखेंगे हिट की ब्रांडिंग की गई है। यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपको इसके साथ सिक्स मंथ्स की वारंटी मिल जाती है। सुपर स्ट्रॉन्ग प्लास्टिक का इसको बनाने में यूज़ किया गया है, यानी कि काफ़ी ड्यूरेबल है, काफ़ी लंबे समय तक चल सकता है। इसके साथ साथ ये बताया गया कि इसमें जो करंट होता है वो thirty five hundred volt D C का करंट आपको मिलता है, जिससे कि मच्छर इससे टकराते ही तुरंत खत्म हो जाता है। इसके साथ साथ बेटर कवरेज मिलती है। इसका जो साइज़ बनाया गया है, जिस तरीके से बनाया गया है, उससे काफ़ी बेटर कवरेज मिलती है आपको और लॉन्ग लास्टिंग आपको बैटरी लाइफ मिलती है, यानी कि फोर हंड्रेड एम एच की बैटरी आपको इसके साथ मिल जाती है, यानी कि एक चार्ज में ये करीबन एक मंथ निकाल देता है। तो बार बार चार्ज करने की समस्या भी समाधान हो जाता है। और इस तरफ ये सारी इन्फॉर्मेशन थी। इस तरफ अगेन ब्रांडिंग की गई है कंपनी के पीछे की तरफ भी कुछ इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि जब भी आप इसको चार्ज करें तो इसको ऑन करके चार्ज ना करें। और सिक्स टू एट आवर्स लगते हैं इस पूरे रैकेट को एक बारी फुल चार्ज होने में। और जब भी आप पहली बार इसको खरीदें, एक बारी फुल चार्ज कर लें और उसके बाद ही इसको यूज़ करें। बच्चों की पहुंच से इसको दूर रखें और साथ ही साथ ऐसी जगह जहां पर कुछ ज्वलनशील पदार्थ हैं या कुछ है, वहां से भी आप इसको दूर रखें। प्राइस की अगर बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका प्राइस मेंशन किया गया है फाइव हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ इसका प्राइस है। और बाकी मेड इन चाइना प्रोडक्ट है। ये सारी इन्फॉर्मेशन बॉक्स के ऊपर आपको मिल जाती है। सील वगैरह देख लें जब भी आप प्रोडक्ट ले, काफ़ी अच्छी तरीके से इसको सील किया गया है, जो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। प्रोडक्ट को निकाल लेते हैं, आपको अंदर के इनबॉक्स कंटेंट्स दिखा देता हूँ। तो बॉक्स से निकालने के बाद कुछ इस तरीके से हमें इसके अंदर मिल जाता है एक ये रैकेट और दूसरा आपको मिल जाता है इसके अंदर एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल कम वारंटी कार्ड। तो अगर आप देखना चाहें किस तरीके से आपको इसको यूज़ करना है, एक बार वीडियो को पॉज करके भी आप देख सकते हैं। और पीछे की तरफ अगर वारंटी को रजिस्टर करवाना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर पढ़कर करवा सकते हैं। साइड रख देते हैं इसको। रैकेट की अगर क्वालिटी की बात करूं तो देखने में मुझे काफ़ी अच्छा लगा रैकेट। और जो सस्ते रैकेट आते हैं, दो सौ तीन सौ रुपये के रैकेट आते हैं, उनके मुकाबले मुझे इसकी क्वालिटी जो है प्लास्टिक की काफ़ी अच्छी लगी। अगर मैं एक बारी आपको थोड़ा प्लास्टिक भी सुना के दिखाऊं तो शायद आपको थोड़ा आइडिया हो जाए कि प्लास्टिक जो है बिल्कुल लो ग्रेड क्वालिटी का प्लास्टिक इसमें यूज़ नहीं किया गया है। अच्छा खासा अच्छी खासी क्वालिटी का प्लास्टिक इसके अंदर यूज़ किया गया है। इस तरफ आप देखेंगे यहाँ पे ये नेट एरिया है और नेट एरिया भी मुझे काफ़ी ठीक ठाक लगा। हालांकि इससे बड़ा होता है, जो आपने देखा होगा लोकल जो रैकेट्स आते हैं उनमें जो नेट एरिया होता है वो काफ़ी बड़ा होता है, काफ़ी ज़्यादा एरिया को कवर करता है, तो मच्छरों को आप ईजिली उसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो नेट एरिया है बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं लगा, बट डिजाइनिंग जिस तरीके से दी गई है काफ़ी ट्रेंडी लगता है देखने में। और इस तरफ आप देखेंगे ये सारा नेट है जहाँ पे करंट पास होता है। इस तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे हिट की ब्रांडिंग की गई है, पीछे की तरफ भी हिट जो है वो एनग्रेव किया गया है। इस तरफ यहाँ पे आपको एक ये ब्लू लाइट मिल जाती है, ये भी मैं एक बार आपको ऑन करके दिखाऊंगा। ब्लू लाइट मिलने का फायदा ये होता है कि रात के समय अगर अंधेरे में आप इस ब्लू लाइट को ऑन करते हैं तो ये लाइट सीधा इस नेट पे पड़ती है, तो कहीं ना कहीं मच्छरों को ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है, जिससे कि मच्छर अट्रैक्ट होकर इससे टकराते हैं और मर जाते हैं। इस तरफ आपको ये इंडिकेटर्स मिल जाते हैं।
जो पावर ऑन वगैरह के इंडिकेटर्स हैं और चार्जिंग के इंडिकेटर्स हैं, ये सारे के सारे आपको इस तरफ मिल जाते हैं। इस तरफ पीछे की तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे तो कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मेंशन नहीं करी गई है, बट इस तरफ मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि यहाँ पे एक नीचे की तरफ आपको बटन मिल जाता है जिसकी मदद से आप इसको चार्ज करने के लिए लगा सकते हैं। अगर इसको दोबारा अंदर की तरफ करना चाहें बटन को तो यहाँ से पीछे की तरफ आप इसको खींच के अंदर की तरफ कर सकते हैं। तो स्मूथ है ऑपरेशन, ऐसा नहीं है कि कहीं से भी बीच में कुछ अटकता है या कुछ फ्री मोमेंट फ्री मूवमेंट नहीं होता है। साइड से अगर मैं आपको दिखाऊं तो कुछ इस तरीके से लगता है रैकेट, और डिजाइनिंग मुझे काफ़ी इसकी पसंद आई। हालांकि अगेन मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि नेट का एरिया थोड़ा और ज़्यादा बड़ा होता तो अच्छी एरिया को ये कवर कर पाता। एक बारी अब इसको ऑन कर लेते हैं, ऑन करके भी आपको मैं दिखा देता हूँ। जब भी आप फर्स्ट टाइम इसे लेते हैं आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे टेपिंग की गई है ताकि अगर ट्रांजिट के दौरान एक्सीडेंटली ये कहीं ऑन ना हो जाए और किसी को किसी तरीके का हल्का शॉक वगैरह ना लगे। तो इसके लिए यहाँ पे पहले से ही कंपनी टेपिंग करके रखती है। तो इस टेपिंग को हमें निकालना होगा ताकि मैं इसको एक बार आपको यूज़ करके दिखा दूँ। तो अभी ये टेपिंग जो है इसको मैंने हटा दिया है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं थोड़ा पास लाके अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आपको ऑन ऑफ ऑन के बटन मिल जाते हैं। तो अगर मैं सबसे पहले इसको ऑन करके यहाँ से आपको दिखा देता हूँ, तो जैसे मैं इसको ऑन करता हूँ इस तरफ अगर मैं बटन दबाऊंगा तो आप देखेंगे ये ऑपरेशन इसका चालू हो गया, यानी कि ये ऑन हो गया। और यहाँ पे जैसे जैसे मैं ये बटन प्रेस कर रहा हूँ यहाँ पे करंट दौड़ता है। इस तरफ अगर मैं थोड़ा सा और ऊपर की तरफ करूँ तो अब आप देखेंगे यहाँ पे एक ब्लू लाइट है, ये ब्लू लाइट ऑन हो जाती है, यानी कि सबसे टॉप पे आपको ऊपर करने पे बटन को ब्लू लाइट मिलती है, सेंटर में करने पे ये रैकेट जो है वो ऑपरेशनल हो जाता है और सबसे नीचे करने पे ये ऑफ हो जाता है। तो कुछ इस तरीके से है इसका ये सिस्टम, बटन वाला सिस्टम। अब एक बार इसका एक टेस्ट भी कर लेते हैं, एक बार लाइट भी आपको दिखा देता हूँ। अगर इसके साथ साथ इसकी होल्डिंग की बात करूँ तो होल्ड करने में काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि काफ़ी नीचे से चौड़ा है ये, जिसकी मदद से आप इजीली इसको होल्ड कर सकते हैं और इजीली इसको मूव कर सकते हैं। अगर कोई मच्छर आपको दिखता है तो इजीली इसको मूव कर सकते हैं। तो होल्डिंग वाइज में मुझे काफ़ी अच्छा लगा, ग्रिप इसको इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है और वेट वाइज करूँ तो काफ़ी हल्का है, तो ईजिली आप इसको यूज़ कर सकते हैं लंबे टाइम तक भी। तो अभी इसके करंट को टेस्ट करने के लिए मैंने ये एक लीफ लिया है। इस लीफ को मैं इसके ऊपर एक बारी लगा के देखता हूँ ताकि आपको एक बार इंटेंसिटी का आइडिया हो जाए कि कितना इंटेंसिटी का इसके अंदर करंट होता है और कितनी आसानी से मच्छरों को ये करंट मार सकता है। तो आप देखेंगे यहाँ पे अभी मैं एक बारी ट्राई कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं कितने ईजिली अगर कोई मच्छर इससे टकराता है तो जिंदा नहीं बचेगा और काफ़ी पावरफुल करंट है, आप देखेंगे। तो दोस्तों आपने देख लिया कि किस तरीके से इसके अंदर जो करंट होता है कितना पावरफुल होता है कि अगर मच्छर इससे टकराएगा तो डेफिनेटली अपनी जान से हाथ गवाएगा। और इसके साथ साथ अब इसकी जो एक बारी लाइट है वो भी मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ, एक बारी अंधेरा कर देता हूँ जिससे कि आपको आइडिया हो जाए कि किस तरीके की जो है लाइट जो है इसके अंदर रहती है। तो अभी आप देख सकते हैं कि मैंने रूम में पूरा का पूरा अंधेरा कर दिया और आप देखेंगे जो ये ब्लू लाइट है वो पूरी की पूरी रैकेट के ऊपर पड़ रही है। तो अगर रूम के अंदर कोई मच्छर होता है तो ये लाइट जो है मच्छर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है, जिससे मच्छर इसके पास आता है और टकराता है और मर जाता है। एक बारी देख लेते हैं जो ये लीफ है अभी भी मेरे हाथ में है, तो देख लेते हैं कि अंधेरे में किस तरीके से ये वर्क करता है। सपोज कीजिए कि अगर ये एक मच्छर की तरह से टकराएगा तो क्या उसका हाल होगा। तो आप देख सकते हैं तो यहाँ पे मैंने एक क्लिप और आपके लिए ऐड कर दी है जिसमें कि मैं ये दिखा रहा हूँ कि जब आप इसको चार्जिंग पे लगाते हैं तो किस तरीके से जो चार्जिंग वाली लाइट है वो यहाँ पे ऑन हो जाती है। और कुछ इस तरीके से लगता है जब आप इसको किसी भी चार्जिंग सॉकेट में लगाते हो तो लटका हुआ कैसे लगता है, तो वो कुछ इस तरीके से लगता है।
अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट है इस बैट से रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं, हम उसका जरूर रिप्लाई करेंगे। अगर आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।